नमस्कार, मैं Priya easy cooking and more channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। आज मैं यहाँ पर ब्रेड पोहा बनाने वाली हूँ। ब्रेड पोहा के लिए आपको लेना है फ्रेश ब्रेड। आप साबुत ब्रेड भी ले सकते हैं या फिर आपने कोई रेसिपी बनाई हो जिसमें कि ब्रेड के टुकड़े बच गए हों तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ब्रेड फ्रेश होना चाहिए। मुख्य सामग्री नोट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने लिख रखा है कौन सी सामग्री कितनी क्वांटिटी में चाहिए। वैसे मैं वीडियो के दौरान भी बोलती रहूँगी। मैंने यहाँ पर ब्रेड के टुकड़ों को मिक्सी में रखकर ग्राइंड कर लिया है, जिससे ये Bread Crumbs तैयार हो गए हैं। मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच रिफाइंड Oil लिए हैं, आप घी भी ले सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए फिर इसमें एक चम्मच राई दाना डालना है। मैंने यहाँ पर पीला सरसों डाला है, आप राई डाल सकते हैं। फिर पंद्रह से सोलह करी पत्ते डाले हैं, दो कटी हुई हरी मिर्च, आधा इंच अदरक घिसा हुआ डाल दिया है, दो मीडियम साइज के Capsicum को बारीक काट कर मैंने यहाँ पर वो डाल दिया, एक कप गोभी बारीक कटा हुआ फूल गोभी मैंने यहाँ पर लिया है, एक कप उबला हुआ मटर लिया है। मसाले के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप अपने स्वादानुसार इसे घटा बढ़ा सकते हैं। अब इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। मैंने यहाँ पर तीन कप Bread Crumbs लिए हैं। मुझे यहाँ पर सात लोगों के लिए ये बनाना है, इसलिए मैंने इतना लिया है। आप अपने फैमिली के हिसाब से ही Bread Crumbs लें। अब ब्रेड के टुकड़े में सारी सामग्री को मिला देंगे अच्छे से। दो मिनट इसे अच्छे से भुनने के बाद भुना हुआ मूंगफली मैंने ऐड किया है और काला नमक डाला है, एक चम्मच काला नमक डाला है। बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता इसमें मिला दिया है। पोहा बन चुका है। अब गैस बंद करके एक कटे हुए नींबू का पूरा रस निचोड़ देंगे। अब इसे सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के लिए पोहा के ऊपर आप कोई भी नमकीन डाल सकते हैं, जो भी आपके घर में पड़ी हो या जो आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च और आधे कटे हुए नींबू के साथ इसे सर्व किया है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और मेरे चैनल के साथ इसी तरह बने रहिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।